Hloo friends, HP EXAM CRACK में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम HPSSC द्वारा कंडक्ट किए गए sub inspector fisheries के जो इम्पोर्टेंट साइंस के क्वेश्चन थे उनको डिस्कस करेंगे। तो इसके जो प्रीवियस पार्ट्स है उसमें हंड्रेड क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस किए जा चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। हमारा आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, royal jelly is secreted from, जो रॉयल जेली है ये सिक्रेटेड होती है हाइपोफेरिंजियल ग्रंथि, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a catadromous fish, तो निम्न में से कौन सी एक कैटाड्रोमस जो मीन है वो है ऑप्शन सी एंगुलिया एसपी। जो एंगुलिया प्रजाति है ये आपकी कैटाड्रोमस मछली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the world's most poisonous fish toxins is released by, तो ये रिलीज किया जाता है पफर फिश, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the placenta is attached to the developing seed near the, जो जरायु विकासशील बीज के समीप कहाँ जुड़ा होता है, ये जुड़ा होता है जो आपका हाइलम होता है, ऑप्शन बी ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, plants requiring low light intensity for optimum photosynthesis is called, तो वह पादप जिसे इष्टतम प्रकाश संश्लेषण के लिए निम्न प्रकाश तीव्रता की आवश्यकता होती है, तो फ्रेंड्स ये कहलाते हैं स्कियोफाइट्स, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। In germinating seedy fatty acids are degraded exclusively in the, तो जो बीजैलों के अंकुरण में फैटी अम्ल अनन्य रूप से अपघटित होते हैं, तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option B mitochondria. Next question है, morphogenesis is plants is controlled by, तो पादपों में संरचना विकास नियंत्रित होता है, ये होता है ऑप्शन डी एब्सिसिक एसिड द्वारा, एब्सिसिक एसिड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। विजडम टिथ आर, जो अकल दाढ़ है ये आपके क्या है, ये है लास्ट मोलर्स, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। लंग्स आर कवर्ड बाय, जो फेफड़े आवरित होते हैं तो ये आवरित होते हैं जो आपका प्लूरल झिल्ली होती है, प्लूरल झिल्ली, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which blood cell secretes antibody? कौन सा रक्त कोशिकाएं एंटीबॉडी जो स्रावित करती है? तो जो लिम्फोसाइट है, ऑप्शन ए, ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोन्स बिकम फ्रेजाइल इन, तो हड्डियाँ भंगुर हो जाती है ऑस्ट्रोपोरोसिस, ठीक है, जो ऑस्ट्रोपोरोसिस है ये इसका राइट आंसर होगा option A. Which part of brain controls intellectual ability? मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा बौद्धिक क्षमता को नियंत्रित करता है? तो फ्रेंड्स जो आपका फ्रंटल लोब है वो कंट्रोल करता है इंटेलेक्चुअल एबिलिटी को। Option A will be your right answer. Next question है, during emergency which of the following hormones is secreted? तो आपातकाल के समय निम्न में से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो ये होता है एड्रेनल। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an unorganised mass of cells is called, कोशिकाओं का एक असंगठित समूह कहलाता है, तो ये कहलाता है कैलस। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, सिनर्जिड सहायक जो कोशिकाएं होती है वो, वो होती है अगुणित। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, हैप्लॉइड। नेक्स्ट है, cessation of menstrual cycle in female is called, जो महिलाओं में ऋतुचक्र की समाप्ति को कहते हैं उसे कहते हैं मेनोपॉज। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the component of oral pills? तो फ्रेंड्स जो प्रोजेस्ट्रॉन है ये आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, the gene which controls many characters is called, वह जीन जो काफ़ी लक्षणों को नियंत्रित करता है कहलाता है प्लियोट्रोपिक जीन। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। Which of the following is structural sub unit of DNA? निम्न में से कौन सी डीएनए की संरचनात्मक उप इकाई है? तो फ्रेंड्स जो ऑप्शन डी है न्यूक्लियोटाइड्स, ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, theory of pangenesis was given by, जो पेंजेनेसिस की थ्योरी दी गई थी ये दी गई थी डार्विन द्वारा। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following glands is large sized at birth but reduces in size with ageing? तो इसका आपको राइट आंसर बताना है, तो इसका राइट आंसर होगा थाइमस। तो option C will be your right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैस्कुलेशन इज कंसर्न्ड विद, जो आपका विपुसन है ये किसके साथ संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हाइब्रिडाइजेशन यानी संकरण। Next question, rhizobium is an example of, जो राइजोबियम है ये किसका उदाहरण है? तो ये है एक जैव उर्वरक यानी बायो फर्टिलाइजर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, polymerase chain reaction is most useful in, जो पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया सर्वाधिक उपयोगी है ये है डीएनए प्रवर्धन यानी डीएनए एम्प्लीफिकेशन। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following enzyme is used in making detergent. तो फ्रेंड्स जो आपका प्रोटीएज है ये यूज होता है मेकिंग डिटर्जेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, competition of species leads to, जो प्रजातियों में प्रतिस्पर्धा है वो ले जाती है विलुप्ति की ओर यानी एक्सटिंक्शन। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, एडेफिक फैक्टर रेफर्स टू, जो एडेफिक कारक है उल्लेखित करता है, तो ऑप्शन बी जो सॉइल है ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, which of the following fish is introduced in India by foreigner, तो जो आपकी मिस्टस सिगाला है, ठीक है, ऑप्शन सी ये फॉरेनर द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी इंडिया में। नेक्स्ट है, black lung disease is common in, जो आपकी कृष्ण फेफड़े की बीमारी सामान्य है ये होती है कोयला खानकों में काम करने वाले वर्कर्स में। नेक्स्ट है, eutrophication is often seen in, जो यूट्रोफिकेशन है वो ज़्यादातर देखा जाता है फ्रेश वाटर लेक्स में, यानी ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fish cell lines are used for, जो मीन कोशिका रेखाएं उनके लिए प्रयुक्त होती है, तो ऑप्शन बी जो वायरस है ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, a fish seed hatchery can well seen by obtaining iron free water from, जो कहाँ से लौह मुक्त जो जल प्राप्त करके एक मत्स्य बीज उत्पत्तिशाला अच्छी तरह चलाई जा सकती है। तो फ्रेंड्स जो रिवर है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, single most cultured shellfish is in world is, विश्व में एकल सर्वाधिक संवर्धित जो शेलफिश है वो है क्रेसोट्रिया गाइस, ठीक है, जो कैसोट्रिया गाइगस है ऑप्शन ए ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bombay duck is mostly fished by, जो बॉम्बे डक है वो सर्वाधिक जो पकड़ी जाती है वो पकड़ी जाती है डोल नेट द्वारा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, common name of tinka tinka is, जो टिंका टिंका का सामान्य नाम है ये है डॉक्टर कार्प, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a bony fish, तो जो प्राउन है झींगा जिसको हम बोलते हैं ये आपकी बोनी फिश नहीं है।
नेक्स्ट है fishes with foreign gene is known as, तो बाहरी जीन वाली मछलियाँ जानी जाती है ट्रांसजेनिक फिश, यानी ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है लेंटिक हैबिटेट इंक्लूड्स, लेंटिक आवास में सम्मिलित है, तो लेक्स जो है वो लेंटिक हैबिटेट्स में इंक्लूड की जाती है। नेक्स्ट है major fatty acid seen in coconut oil is, तो वो होता है लॉरिक एसिड, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है most preferred food item of carp spawn is, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा rotifer, option A. Next question है the significant figures of number two zero three four zero are, तो ऑप्शन जो सी है जैसे कि आप देख रहे हैं टिक भी किया है, ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है which of the following can not be negative, जो आपकी जो एक्स आपकी टोटल पाथ लेंथ है, ठीक है, ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती, टोटल पाथ लेंथ। बाकी जो आपके तीन ऑप्शन हैं ये वेलोसिटी और एक्सेलरेशन ये नेगेटिव हो सकते हैं। नेक्स्ट है the angle between two equal vectors is always zero, तो ऑप्शन जो आपका ए है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the units of impulse are same as that of, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा linear momentum, option B. Next question है a body is tied with a string and is given a circular motion with velocity v in radius r, the magnitude of acceleration is. एक पिंड को एक डोरी के साथ बांधा गया है जिसे वी वेग के साथ आर त्रिज्या में वृत्तीय गति दी गई है, तो त्वरण की मात्रा है तो वो होगी वी स्क्वायर अपॉन आर, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one joule is equal to, तो जो वन जूल है वो होता है ten raise to power seven erg के इक्वल, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है moment of inertia is the rotational analogy of, जो जड़त्व आघूर्ण किसके घूर्णी अनुरूप है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मास यानी द्रव्यमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है Kepler second law is the consequence of the law of conservation of, तो फ्रेंड्स ये है uh, जो आपका एंगुलर मोमेंटम है ये इसका राइट आंसर होगा, यानी कोणीय संवेग। नेक्स्ट क्वेश्चन है Young's modulus of a wire depends on, तो जो एक वायर का यंग मापांक निर्भर करता है ये करता है its area of cross section, option C आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है when area of cross section of a pipe increases the velocity of flow of the liquid, जब किसी पाइप के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ता है तो द्रव के प्रवाह का वेग क्या होता है, ये डिक्रीज होता है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है solids are heated by the mode of जो सॉलिड्स है उसमें हीट जो होती है वो कंडक्शन के थ्रू होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the temperature of the system decreases in the process of किस प्रक्रिया में प्रणाली का तापमान घटता है? uh, तो फ्रेंड्स जो ऑप्शन बी है एडियाबायोटिक एक्सपेंशन तो इसमें क्या होता है? तापमान घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following can not be polarised तो फ्रेंड निम्न में से कौन सा ध्रुवीकृत नहीं हो सकता है? तो जो आपकी साउंड वेव्स हैं they can not be polarised next question है the angle between particle velocity and wave velocity in a transverse wave is किस कण का वेग uh, तथा किसी अनुप्रस्थ तरंग में तरंग वेग के बीच का कोण है? तो फ्रेंड्स जो आपका ऑप्शन सी है पाई बाई टू ये इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the energy stored in a capacitor of capacitance C and potential V is given by जो धारिता सी तथा विभव वी वाले एक संधारित्र में जो संग्रहित ऊर्जा किसके द्वारा दी जाती है? तो फ्रेंड्स जो इसका राइट आंसर है वो होगा B one by two C V square. Next question हमारे पास है इन एस आई जो एस आई यूनिट है ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज तो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो एस आई यूनिट है वो है V M minus one. Option C आपका राइट आंसर होगा। तो इसे हम इस तरह भी लिख सकते हैं V upon M. Next question है the resistance of a discharge tube is जो एक विसर्जन नलिका में प्रतिरोध होगा वो कैसा होगा? नॉन ओहमिक, यानी ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है lines of force due to earth's horizontal magnetic field are, तो वो होती है पृथ्वी के क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र के कारण जो बल रेखाएँ हैं कैसी होती है? पैरेलल एंड स्ट्रेट, यानी समांतर और सीधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the magnetic moment is a, चुंबकीय आघूर्ण है एक कैसा है? वेक्टर क्वांटिटी है। तो ऑप्शन जो आपका बी है वो राइट आंसर होगा, सदिश राशि। The relative permeability of a diamagnetic material is, एक प्रतिचुंबकीय पदार्थ की सापेक्ष पारगम्यता होती है वो होती है less than unity. Option C आपका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स जो लास्ट क्वेश्चन है वो है transformer is based upon the principle of, तो जो ट्रांसफार्मर है वो किस सिद्धांत पर आधारित है? वो आधारित है म्यूचुअल इंडक्शन।